Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So Chhattisgarh state eligibility test 2024 examination में negative marking होती है या फिर नहीं, ये एक सबसे बड़ा कंफ्यूजन बच्चों में है। लेकिन इस वीडियो के बाद आपका ये सारा कंफ्यूजन दूर हो जाएगा, क्योंकि स्टूडेंट्स मैं आपके साथ एक ऑफिशियल नोटिस शेयर करने वाली हूँ जिसमें ये क्लियरली मेंशन किया गया है कि इस एग्जामिनेशन में negative marking होती है या फिर नहीं। तो आप सबके लिए ये बहुत जरूरी है कि इस डिस्कशन में एंड तक बने रहिए। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं स्टूडेंट्स कि एग्जामिनेशन को First Attempt में Qualify करना बहुत आसान है। इसके लिए आपको Paper 1 पर मेजर फोकस रखना है। Paper 1 के लिए क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से टॉपिक्स आपसे पूछे जा सकते हैं, इस हिसाब से अगर आप तैयारी करते हो तो जरूर एग्जाम Qualify होगा। एंड इन सब चीजों पर ध्यान रखते हुए एक कंप्लीट कोर्स मैं लेकर आई हूँ, जहां पर Daily Live Lectures के साथ एग्जाम से पहले आपका पूरा syllabus कवर हो जाएगा। यहाँ पर आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ साथ topic wise and unit wise MCQs और PYQs आपको मिल जाएंगे, ताकि स्टूडेंट्स आपको ये पता लगता रहे कि जो टॉपिक आप पढ़ रहे हो उसमें से कैसे क्वेश्चंस आज तक पूछे गए हैं। Notes के साथ साथ आपको English Hindi दोनों लैंग्वेजेस में Mock Test भी मिल जाएंगे एंड 5000 plus MCQ question bank है। ये क्वेश्चन बैंक के साथ मैं आपको अपनी पर्सनल गारंटी देती हूँ कि इसके बाहर से एक भी क्वेश्चन आपके सेट एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। इसमें हर एक यूनिट वाइज क्वेश्चंस को अरेंज किया गया है। इन क्वेश्चंस को अगर एग्जाम से पहले आप एक से दो बार भी अच्छे से पढ़ लेते हो, इनके ऑप्शंस को अच्छे से पढ़ के समझ के कॉन्सेप्ट भी क्लियर कर लेते हो, तो यकीन रखिए कि बहुत इजीली Paper 1 में आप 90 प्लस भी स्कोर कर सकते हो। आपके लिए न्यू बैच भी हमारा ट्वेंटियथ में यानी कि कमिंग मंडे से स्टार्ट होने वाला है, तो इसको गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके ज्वाइन कर लीजिए। एंड फ्री वीडियोस को भी जरूर देखिएगा जो कि आपको Global Online ऐप पे मिलेंगी। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखना है कोर्स का नाम, जैसे ही कंटेंट पर जाओगे आपके सामने सेपरेट मेरा कोर्स है। इस कोर्स के अंदर जितना भी कंटेंट है वो काफी है आपकी तैयारी के लिए, एक्स्ट्रा कुछ आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। 5000 प्लस MCQs हैं, PDF है, इसको इजीली आप डाउनलोड भी कर सकते हो एंड लाइव क्लासेस भी यहाँ से रोज ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी सवाल है तो गिवन व्हाट्सएप नंबर्स पर इजीली कॉन्टेक्ट कर लीजिए। सो negative marking की जब हम बात करते हैं तो देखिए स्टूडेंट्स, आप लोग चाहे किसी भी नेट की तैयारी कर रहे हो या फिर किसी भी स्टेट के सेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इसमें फिलहाल किसी भी तरीके की negative marking नहीं होती है। ऑफिशियल जो इंफॉर्मेशन बुलेटिन जारी किया जाता है उसमें भी ये चीज को क्लियरली मेंशन किया गया है कि negative marking नहीं होगी। देखिए अभी आप लोगों का जो सेट एग्जामिनेशन है उसमें दो पेपर होते हैं। Paper 1 हंड्रेड मार्क्स का रहता है, पेपर टू 200 मार्क्स का रहता है। ओवरऑल 300 मार्क्स का आपका पूरा पेपर रहता है। मतलब कि 150 MCQs हैं, हर एक क्वेश्चन का वेटेज 2 मार्क्स है और 300 मार्क्स का आपका पूरा पेपर रहेगा। तो आप लोग सारे के सारे 150 क्वेश्चंस को बिना कुछ negative marking के डर से अटेम्प्ट कर सकते हो। कई बार नहीं तो बच्चों को ये होता है ना कि negative marking होगी, हम ऐसे तुक्का थोड़ा सा मारें, ट्राई करें या नहीं करें, तो आप लोग बिल्कुल अच्छे से ये चीज़ को समझ लीजिए कि negative marking नहीं होती है इन एग्जामिनेशंस में एंड ना ही फिलहाल negative marking से रिलेटेड कोई नोटिफिकेशन आई है। ओके, इसके अलावा स्टूडेंट्स आप लोगों को मैं एक और चीज बता देना चाहती हूँ कि negative marking के साथ साथ बच्चों को ये समझना भी बहुत जरूरी है कि टोटल कितने बच्चों का सिलेक्शन होता है। Negative marking से बड़ा कंफ्यूजन ये बच्चों में है। इंफॉर्मेशन बुलेटिन में देखोगे तो उसमें लिखा है कि जनरल कैटेगरी में 40% और S C S T O B C category में 35% मार्क्स लाने पर स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन ये आप लोगों के मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स हैं, ठीक है, मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स ये वाले होते हैं। आप लोगों का सिलेक्शन कब होता है? जितने बच्चे एग्जामिनेशन देने गए हैं, जितने बच्चों की उस दिन एग्जाम वाले दिन अटेंडेंस नोट हुई है, उसके टॉप 6% स्टूडेंट्स का ही सिर्फ सिलेक्शन इस एग्जामिनेशन में होता है। तो ये दो चीजें हैं, negative marking के साथ मैंने आपको ये सिलेक्शन वाला भी बता दिया। इन दोनों चीजों पर ध्यान रखिए और उस अकॉर्डिंग अपनी तैयारी करते रहिए। एंड ये 5000+ MCQ PDF जो मैंने कहा, इसको मिस मत करना। रिसेंटली देखिए ये बिल्कुल अपडेटेड है, अभी एक दो महीने पहले ही हमने अपडेट किया है इसको। इसके बाद हमारा एचपी सेट एग्जामिनेशन हुआ था। आप एचपी सेट एग्जाम का Paper 1 देखिए, आपको कंप्लीट Paper 1 के 50 के 50 क्वेश्चंस इस पीडीएफ के अंदर मिलेंगे, ठीक है। आपको पता चल जाएगा कि इसके बाहर से सेट एग्जाम्स में कुछ भी नहीं आ रहा, तो एक बार ट्राई जरूर कर सकते हैं। एंड आप लोगों को और भी कोई हेल्प चाहिए, डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट करना चाहते हो तो आप सबके लिए एक फ्री टेलीग्राम ग्रुप मैं लेकर आई हूँ। इस ग्रुप में मैं रेगुलर बेसिस पे आपके साथ Paper 1 के इंपॉर्टेंट लिंक्स, Paper 1 के जो भी करंट अफेयर्स हैं, इंपॉर्टेंट PYQs हैं, ये सब डिस्कस करती रहती हूँ ताकि आप लोगों की भी अच्छे से रिविजन होती रहे। और भी कोई सवाल है तो डिस्कशन के लिए ग्रुप बिल्कुल ओपन है, आप मुझसे यहाँ पर डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो इसी के साथ फिर डिस्कशन को एंड करते हैं। Thank you so much and I wish you all the very best.